तो दोस्तों कुछ दिनों पहले मैंने एक मास्किटो किलर लेंप की अन्बॉक्सिंग की थी जो की बहुत ही घटिया मास्किटो किलर लेंप था तो उसी को देखते हूँ मैंने सोचा क्यों ना एक ठीक ठाक सा अच्छा सा एक मास्किटो किलर लेंप मंगाये जाए तो उसी को देखते हो मैंने इसको मंगाया है पता नहीं अच्छा है या नहीं तब तो टेश्टिंग करने के बाद पता चलेगा तो कुछ इस तरीके का हमारा ये बॉक्स है मास्कीटो किलर लेंप का हम सोचे थे कि यह आएगा इतना बड़ा सा मगर दे दिये हैं आठ सो रुपए में इतना चोटा सा अपकरे के आ गया है तो जैसे देखने में लगेगा आपको इतना बड़ा बहुत बड़ा सा आएगा ल मतलब यह शौक वाला है जैसे बैड मिंटन वाला नहीं आता मारने वाला उस तरीके का यहां पर देखिए करेंट रों छाप के दियें जाम अच्छे तरीके से करेंट वाला है यह नहीं की पंक्खे वाला है जैसे मैंने एक अन्बॉक्स किया था और यहां पर एलेक्टिक किलर लैंब तो मिलेगा ही और साथ साथ यह कुछ कागजात देखिए हटाते हैं चाइनीज में सब लिखा हुआ है यह देखिए मोटे पिन वाला हमें एक केबल मिलेगा चार्जिंग का केबल तो नहीं होगा और यह एक बरश क्या पिन टूट करना है क्या इसे देखें नह हम दिखा देते हैं कि क्या सिस्टम यह देखिए इसका टंगने वाला सिस्टम को इसतरीकre का है इसको अगर कहीं टांगना चाहते हैं तो घर में लगाए कहीं पर टांग दी इसे खुणटी उटी पर और इसका देखिए on-off का बटन है क्या on-off दबारें भी हो नहीं रहा है क्योंकि इसमें cable लगेगी कैसे चलेगा मुझे खुद भी नहीं पता build quality की अगर हम बात करें तो build quality 800 रुपए लिए थे तो plasticulosity इसके ठीक ठागी दिखाए दे रहे है बस आकार इसका जो size है वो छोटा है बस यही मुझे थोड़ा सा खराब लगा है यहाँ पर charging करने का cable port जो दिया गए आप चार्जिंग आप लगा सकते हैं और यहाँ पर देखिए जो current वाला system है अंदर है अब देखते हैं मच्छर तो आज कल के जमाने के चलाख हो गए है आएंगे की नहीं आएंगे इसके पास तो चलिए इसको हम लगा देते हैं power bank में देखें power bank charge है या नहीं हाँ एक point तो charge है जैसे हम इसको लगाए है यहाँ पर देखिए एक नीली color की light जल गई अंदाजा न लग रहा हो तो फिर हम लगा देखिए बंद है लग गई अब कैसे पता चलेगा तो चलिए मच्छर वाले इलाके में इसको हम रखते हैं थोड़ा तो चलिए इसको हम थोड़ा सा short circuit करें हाँ देखिए यह यह है जब इसको आप short करेंगे ने तो इसमें से आवाज निकलती है तो चलिए अब हम बाहर चलते हैं बाहर नहीं चलेंगे क्योंकि कार और थोड़ी है तो चलिए इदम बच्छर वाले इलाके में हम चलते हैं फिर अच्छी तरीके से मतलब कुछ दिर इसको रख दें में फिर आपको हम दिखाएंगे कि यह जो हमारा मास्कीटो लेम्प है किस तरीके से काम करता है तो अब आप से हम बाहर मिलते हैं तो चलिए इसको हम कुछ देर मच्छर वाले इलाके में रख देते हैं यह भूसे वाला घर है थोड़ा मतलब मच्छर इसमें बहुत रहते हैं तो यहाँ पर हम इसको लगा देते हैं तो चलिए जल्दी से हम पावर बैंक लगा दें फिर देखते हैं कि कितने मच्छ इसमे अगर वीडियो कैसा है तो यह on हो चुका है तो चलिए अब हम जाते हैं फिर कुछ देर बाद आते हैं फिर दिखाते हैं आपको कि कितने मच्छर इसमें फसे हुए हैं मच्छर यहाँ पर बहुत है भले आपको मुवाइल में न दिखाई दे रहा हो लेकिन मच्छर बहुत है लगबग 3 घंटा हो चुका है यह देखिए हम आ चुके हैं दोबारा और यहाँ पर देखिए एक कीड़ा फसा हुआ है और साथी साथ एक मच्छर यहाँ पर देखिए फसा हुआ है इसमें यह देखिए उमर भी चुका है क्योंकि करेंट वाला सिस्टम में एक मच्छर तीन घंटे में फजा हुआ है तो चलिए इसके हम जगह बदल देते हैं अब एक नई जगह पर इसको हम लेके चलते हैं तो शायद वहाँ पर ज्यादा मच्छर फजे तो यहाँ पर भी बहुत सारे मच्छर आपको देखने को मिल जाएंगे जैसा आप आवाज सुन पा रहे होंगे चड़ चड़ की आवाज आ रही है यहाँ पर बहुत सारे मच्छर है तो यहाँ पर थोड़ी रोशनी भी है हलकी रोशनी बहुत ज्यादा रोशनी नहीं तो इसको हम एकदम डार्क जगां पर रखेंगे इदम अंधेरे में फिर देखते हैं कि क्या होता है कुछ दे रखने के बाद देखिए चड़-चड़ की आवाद आपको इसमें सुनाई देगी तो चलिए इसको हम रख देते हैं यहीं पर तो चलिए हम इसको एकदम उपर कोनी में रख देते हैं जहां पर अंधेर आओ थोड़ा क्योंकि अंधेरे में मच्छर बहुत ज़्यादे रहते हैं और कोन अगर होगा तो हाँ पर आपको मच्छर बहुत जाय देखने को मिलेंगे यहाँ पर हम लग देते हैं तो रात से सुबह हो चुकी है तो देखी यहाँ पर कितने मच्छर फसे हुए हैं हम आपको दिखाते हैं यहाँ पर देखिए लगभग 10-12 तो मच्छर फसे हुए हैं ऐसा मुझे लग रहा देखने में अभी देखिए कीड़े भी इसमें फस चुके हैं मच्छर कीड़े सब यहाँ पर देखिए बड़े-बड़े जो कीड़े होते हैं कीट पतंगा वो भी यहाँ पर फस चुका है तो आप समझ सकते हैं कि इसमें थोड़े बहुत मच्चर फसेंगे तो चलिए थोड़ी देर के लिए और हम रख देते हैं इसको इतने टाइम एकदम सूबह है लगबग साड़े च्छा बजे तो इसको हम यहीं पर रख देते हैं इसको नीचे रख देते हैं चलिए उपर नहीं नीचे रखेंगे क्योंकि नीचे अभी इतने टाइम तो बहुत सारी मच्छर मुझे देखने को मिल रहे हैं यहाँ पर हम रख देते हैं थोड़ी देर के लिए थोड़ी देर नहीं हम अब शाम को आएंगे तो अब लगभग रात के आठ बज रहे हैं तो चलिए रोशनी हम करते हैं इसमें देखते हैं कि कितने मच्छर इसमें अब फसे हुएं क्योंकि लगभग 24 गंटे आप मान के चलिए उतना तो मैंने इसको अच्छी तरीके से ट्राइ कर लिया है यहाँ पर देखिए तो आप जगए स्टूडियों में लेकर चलते हैं फिर ओयाँ परूप को अच्छी तरीके से दिखाएंगे कि कितने मच्छर फसे हूए ہیں شारे मच्छर निकाल कर हम आपको दिखाते हैं तो हम इंर इस टूडियोमें आ चुकी हैं तो चलिए ठोट ठाक के इसको अधा मच्छी त तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारे तो हम नहीं कहेंगे क्योंकि जिस जगह पर हम इसको रखे हुए थे वहाँ पर बहुत सारे मच्छर थे मतलब इतने मच्छर थे कि हम बता नहीं सकते हैं बहुत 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 मक्षर थे उसमें से केवल इतने मस्चर फसे हुए हैं य कि इतने देखे फसे हुए हैं फसके मर गया उसमें बहुत मे consulting मकड़ए भी हैं मस्चर कम फसे हैं इतना तु अर चाहिए थे क्योंकि मस्चर की जन संख्या जो थी वह बहुत थी लेकिन इसने बहुत कम अच्छर को पगड़ पाया है तो जो 800 रुपए ये लोग लिये हैं तो उस हिसाब का यह नहीं है जो सही बात एकदम सीधी बात यह है 800 रुपए लायक यह नहीं है तो आप लोग सोच रहे होंगे कि इसे आपको खरीदना चाहिए या नहीं मैं तो कहूंगा कि अगर आप इसको खरीदेंगे तो सीधे सीधे ये पैसे की बरबादी होगी देखने में बताये कितने रुपए का लगता है लगेगा कि 1500 रुपए 200 रुपए की आसपास होगा उससे भी कम हो सकता है लेकिन ज्यादा नहीं लेकिन इसका दाम आपको मिले इलाके में रखे थे आपने देखा बहुत मच्छर थे वहाँ पर लेकिन इसने पकड़ा केवल 30 मच्छर ज्यादा ज्यादा इसने पकड़ा हुआ था तो उस हिसाब का यह नहीं है जैसे अगर आप कहा रखेंगे ऐसे नहीं कि आप भूसे कमरे में सोएंगे आप सोएंगे इसके पास आया तो यह मार देगा अगर नहीं आया तो नहीं मार पाएगा अगर मतलब आप समझ सकते हैं गर आप इसको अपने कमरे में लगाएंगे तो यह बहुत ही ज्यादा यूसफूल नहीं होने वाला क्योंकि कमरे में मच्छर कम होंगे तो मच्छर आने वाले नहीं है इसके पाज जो गलती से काक्टो फस गए बस फस गए अगर आप लेने का सोच रहें तो मत लीजिएगा आप एकदम पागल हो जाएंगे क्योंकि इतना ज्यादा पैसा लिए हैं 800 रुपए उस हिसाब का ये बिल्कुल भी नहीं है अगर आप इसको बहुत एकदम खतरनाक इलाके में लगाते हैं जहाँ पर मच्छर बहुत हैं तो वहाँ पर थोड़े बहुत ये मच्छर पकड़ लेगा लेकिन ऐसी बात नहीं कि घर के अंदर अगर आप लगाते हैं जहाँ पर साफ सफाई जहाँ पर थोड़े बहुत मच् इससे तो बहुत ही बढ़ियां होगी और एक साल तो असानी से चल ही जाएगी अगर मच्छादानी भी नहीं लेते तो दस रुपए का एक फास्ट काड आता है उसको ले लेजिए वो आपके लिए बहुत ही बहतर होगा इसको लेकर पैसे के बरबादी मत किजिएगा मेरा तो यही कहना रहेगा बस वीडियो को हम यहीं ख़तम करते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और साथ साथे कमेंट करकी बताइएगा कि मैं आपके लिए कैसे वीडियो लाओ कैसी अन्बॉक्सिंग करूँ तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी अन्बॉक्सिंग के साथ तब तक के लिए नमस्कार